नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका agricultureworld में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं गेहूं में अनावृत कंडवा या फिर लूज स्मट रोग की हम रोकथाम कैसे कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। इससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको कृषि संबंधित सभी जानकारियाँ समय-समय पर मिलती रहती हैं। तो आइए जानते हैं अनावृत कंडवा लूज स्मट रोग के बारे में। यह रोग गेहूं की फसल में बीज जनित रोग होता है। इस रोग के कारण बालियों में दाने की जगह पर काले रंग के फफूंद बन जाते हैं और धीरे-धीरे पूरी हमारी जो बालियां होती है गेहूं की, ये आपको काली दिखाई देती हैं। इस रोग का अधिक प्रकोप होने पर फसल की पैदावार और गुणवत्ता कम हो जाती है। साथ ही रोगग्रस्त बालियां हवा चलने पर स्वस्थ फसल को संक्रमित कर देती है। आइए दोस्तों बात करते हैं इसके बचाव के बारे में। इसके लिए हमें रोग प्रतिरोधी किस्मों का चयन करना चाहिए। साथ ही बीज को हमेशा उपचारित करके ही इसकी बुआई करनी चाहिए। हमें इसमें फसल चक्र अपनाना चाहिए। साथ ही संक्रमित बीजों को बुआई से पहले ही हमें निकाल देना चाहिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम गेहूं की फसल में अनावृत कंडवा या फिर लूज स्मट रोग क्या का रासायनिक नियंत्रण कैसे कर सकते हैं। दोस्तों इसके रासायनिक नियंत्रण के लिए 200 मिली प्रोपेकोनाजोल 25% ईसी को 150 लीटर पानी के हिसाब से घोलकर प्रति एकड़ में छिड़काव करें, या फिर 500 ग्राम कार्बेंडाजिम 50% डब्ल्यू पी 150 लीटर पानी के हिसाब से घोलकर छिड़काव करें। कहने का तात्पर्य ये है कि गेहूं की फसल में अनावृत कंडवा या लूज स्मट रोग जिसे हम बोलते हैं, इसके रासायनिक नियंत्रण हम 200 मिली प्रोपेकोनाजोल 25% ईसी या फिर 500 ग्राम कार्बेंडाजिम 50% डब्ल्यू पी इसकी 150 लीटर की मात्रा पानी में मिलाकर हम इसे अपनी फसल में छिड़काव करें। इससे हम गेहूं में अनावृत कंडवा और लूज स्मट रोग की रोकथाम कर सकते हैं। दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक करना और अन्य किसान भाइयों को भी शेयर जरूर करना, जिससे कि वो भी एक अच्छी जानकारी प्राप्त कर सकें। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हमारी फैमिली जल्द ही वन के की पूरी होने वाली है, तो हो सके तो सपोर्ट करना। और साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा, इस समय पर हमारे गेहूं की फसल में बालियां बन चुकी हैं।
हालांकि जो फ़िलहाल की स्टेज है, इसमें हमारे जो बालियां होती है, इसमें फ़िलहाल अंदर दाने बनने वाले हैं। तो इस समय पर ही हमारी फसल में मैंने अभी आपको बताया अनावृत कंडवा, लूज स्मट और साथ ही पीलापन और कंडवा रोग के आने की ज़्यादा समस्या रहती है। तो इनका हम अपनी फसल से बचाव करें। निरंतर अपनी गेहूं की फसल में हम एक बार घूम कर ज़रूर देखें, पूरी फसल का निरीक्षण करें, कहीं पे कोई बीमारी, अन्य बीमारी तो नहीं है, उसका निरीक्षण हमें ज़रूर करना चाहिए। साथ ही मैं कहना चाहूँगा आपको, जैसे कि इस समय पर काफ़ी हवाएं भी चलनी शुरू हो जाती हैं, तो किसान भाई इस चीज़ का ध्यान रखें कि अपनी फसल में अधिक पानी का भराव न होने दे, क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि हम अपनी फसल को सूखी रखें, उसमें नमी तो बनाए रखें लेकिन उसमें जल का भराव न होने दें, क्योंकि जल भराव के कारण हमारी मिट्टी वो गीली हो जाती है, जिसके कारण फिर हमारी फसल है जो गिरने के चांसेस बढ़ जाते हैं हवा के माध्यम से। तो अपनी फसल में पानी का अधिक भराव ना होने दें, अन्यथा इससे आने वाले समय में हमारी फसल नीचे गिरने पर उत्पादन में हमारे काफ़ी भारी नुकसान हमें देखने को मिल सकता है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को शेयर ज़रूर करना अन्य किसान भाइयों को और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।